हेलो दोस्तों, एक बार फिर से welcome करता हूं मैं आपका अपने N C R gardening channel में। आज ये तो आप दो गमले देख रहे हैं, ये tecoma vine है, ऑरेंज कलर के इसके ऊपर फ्लावर आते हैं, थंबनेल में आपने देखा होगा। तो अभी है मार्च, मार्च का स्टार्टिंग है और आप देख सकते हैं कि इनमें न्यू ग्रोथ जो है वो स्टार्ट हो चुकी है। देखो आप, विंटर के टाइम इन इनकी जो ग्रोथ है बिल्कुल ख़त्म हो जाती है और जो भी पत्तियां वो सब गिर जाती हैं। और अब देखो ये नई ग्रोथ इसमें से फूटने लगी है, ये अब ये दोबारा चलने लगी है। तो अब बिल्कुल राइट टाइम है कि हम इसको खाद दे दें ताकि इसकी जो आगे आने वाली फ्लावरिंग है वो बहुत ही अच्छी हो। ये आप देख सकते हैं, ये दोनों की दोनों ही हमारी कटिंग्स है जो हमने पिछली बार लगाई थी। पिछली बार बरसात के समय में हमने ये दो कटिंग लगाई थी और ये दोनों ही हो गई। इसका रिजल्ट हंड्रेड परसेंट है दोस्तों। अगर आपको ये कहीं भी किसी भी गार्डन में लगी हुई दिखे, आप वहाँ से कटिंग ले आओ और सीधे बिना रूटिंग हार्मोन के आप इन्हें लगा दो। बरसात के समय में ही आपको ये काम करना है और ये हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट देगी और ये उग जाएगी। ये अब क्या होगा, उस साल तो पिछले साल इन्होंने फ्लावरिंग नहीं दी क्योंकि तब तो इस इन्होंने अपनी ग्रोथ बढ़ाई थी, लेकिन इस बार ये फ्लावरिंग नहीं दी। अब ये आप देख रहे हो ये ग्रोथ हो रही है, ये ग्रोथ होगी जब बढ़ेगी तो इसमें फ्लावर के गुच्छे लगेंगे ऑरेंज कलर के, जैसे आपने थंबनेल में देखा होगा, ऐसा इसका बहुत सुंदर फ्लावर आता है। और इसके फ्लावर की एक खासियत होती है कि इसका फ्लावर हमेशा गुच्छे में लगते हैं, जैसे एक फ्लावर आएगा फिर उसके बाद नीचे दो चार ऐसे बढ़ते जाते हैं इसके फ्लावर। और एक आपको क्या याद रखना है, जब भी आप कभी भी tecoma vine ये लगाओगे ऑरेंज कलर, तो आपको इसे ऐसी जगह पर रखना है कि ये जो वाइन है ये नीचे की ओर लटके, क्योंकि इसके गुच्छे जो होते हैं वो नीचे की ओर लटकते हैं और जब आप इसको लटकाओगे नीचे की ओर तभी इस पर ज़्यादा फ्लावर आएंगे। ये बात मैंने आजमाई हुई है। एक बात तो ये है, दूसरी बात ये है कि इसमें आप खाद देंगे और हल्का सा पानी देंगे। हल्का पानी हमने इसमें दो दिन पहले ही दिया था, ठीक है। अब हम खाद के लिए हम वही अपना ऑर्गेनिक खाद यूज़ करेंगे और इसमें इसमें और इस दोनों गमलों में हम दो दो मुट्ठी एक एक मुट्ठी खाद दे देंगे बस, और उसके ऊपर उसके बाद ये इसकी ग्रोथ जो है अच्छी बढ़ेगी। तो हमें क्या काम करना है, खाद कैसे देनी है। खाद कभी भी ये जो सेंटर पोर्शन होता है प्लांट का, इसमें कभी भी हम खाद नहीं डालते। यहाँ से रूट्स निकल के साइडों में जाती हैं हमेशा ऐसे करके। तो हम क्या करते हैं कि ये साइडों में से मिट्टी हटाते हैं थोड़ी थोड़ी और खाद देते हैं फिर साइड में, और ऊपर से मिट्टी ढक देते हैं फिर से, और पानी के सहारे वो जो खाद है वो घुल घुल के जड़ों तक पहुंच जाती है। तो हम क्या करेंगे कि इसको साइड से ऐसे हटा लेंगे मिट्टी को, ऐसे आप इसे थोड़ा सा खोद लें। और अगर इसमें आपको दिखता है कि थोड़ी बहुत जड़ें कट रही हैं ऐसे खोदने पे, तो कोई दिक्कत नहीं है, वो जड़ दूसरी दोबारा ग्रोथ हो जाएगी जड़ों की, थोड़ा हट जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है जड़। ये हमने ये हटा ली। अब हम क्या करेंगे, हमारी जो ये खाद है ऐसे एक मुट्ठी खाद ली और ये साइड में ये ऐसे डालेंगे। ये एक मुट्ठी और ले लेते हैं क्योंकि हमारा ये गमला थोड़ा बड़ा है। और अब ये जो सेंटर में हमने मिट्टी इकट्ठा करी थी इसे इसके ऊपर ढक देंगे ऐसे। आप चाहें तो इसे मिट्टी में मिला भी सकते हैं इसमें, और चाहे तो ऐसे ही ढक सकते हैं ये। और इसे मिट्टी को सेट कर देंगे, बैठा देंगे थोड़ा। ये हमारा गमला हो गया तैयार। अब जब हम इसमें पानी देंगे तो पानी के साथ ये खाद नीचे जाएगा, पानी में घुल के। और ये पानी में घुल के जब नीचे जाएगा तो इसकी जड़ें उस खाद को सोख लेंगी। और ये जो आप ग्रोथ देख रहे हो, ये ग्रोथ होगी और फ्लावरिंग आएगी अच्छी। तो इसके बाद क्या करना है, हमें पानी दे देना इसमें। तो ऐसे ही हम इसमें करेंगे अपने दूसरे पॉट में। इसकी भी हम क्या करते हैं, मिट्टी हटा लेते हैं। ये आप देख सकते हो इसके साथ एक और है हमारा, इस पे कोई भी पत्ते नहीं है अभी, लेकिन यहाँ से आप ध्यान से देखोगे, अगर आपको पता नहीं फोकस कर रहा है नहीं कर रहा, यहाँ पे ये देखो थोड़ा सा फूट रहा है यहाँ से ये ये तो हम क्या करेंगे, इस साइड से मिट्टी हटा देंगे ऐसे ऐसे, और अपना खाद जो है हमारा वो इसमें डाल देंगे। साइड में खाद डालेंगे हम, और ऊपर से फिर अपनी मिट्टी है दोबारा इस खाद के ऊपर ढक देंगे। ये ये हमारा तैयार हो गया। इसे दबा देंगे थोड़ा और बस हमें अब पानी डालना है इसमें। ये हमने इसमें डाल दिया पानी। तो ये दोस्तों हमारा खाद इनमें लग चुका है। अब हमें क्या करना है, इन दोनों गमलों को ऐसी जगह रखना है, आप बालकोनी में भी रख सकते हो, आप अपनी छत से भी नीचे लटका सकते हो, या अगर आपका कोई गार्डन है तो उसमें किसी ऊंची जगह पर ऐसे रख सकते हो कि इसकी जो ये ये पत्तियां, ये जो टहनियाँ हैं नीचे की ओर लटकें, इसकी जो बेल है ये नीचे की ओर लटके। आपकी आपको इसकी बेल को कभी दीवार पर नहीं चढ़ाना। अगर आप इसकी बेल को दीवार पे चढ़ाओगे तो ये दीवार पे चढ़ जाएगी, चिपक जाती है दीवार से बिल्कुल। आप देख सकते हो कि कैसे चिपकती है ये, मैं आपको दिखा दूंगा अभी। लेकिन चिपकने के बाद भी ये नीचे की ओर इसके गुच्छे लटकेंगे। तो आप इसे पहले से ही क्या करें, अपने गेट के आगे या फिर अपने छत से लटकाएं या अपनी बालकनी में लटका सकते हैं इसे। या फिर अगर आप इसे चढ़ाना चाहते हो ऊपर की ओर तो इसे पेड़ पे चढ़ाएं। पेड़ पे चढ़ाने पे इसकी बहुत अच्छी ग्रोथ होगी और ये पेड़ को अपने आप पकड़ लेगी। तो ठीक है दोस्तों, अब मिलते हैं इसके हम अपडेट के साथ जब इसकी फ्लावरिंग होगी। तो thank you so much, और हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.